सिधार्थ और शेहनास का बाउंट बहुत अच्छा है हमेशा ये दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं एक दूसरे के साथ हसी मजाग करते हैं इन दोनों की कैमिस्ट्री वाकई लाजवाब होती है शेहनास और सिधार्थ को फैंस एक साथ देख कर इतने खुश है कि इन दोनों की जोडी का नाम भी फैंस ने रख दिया है जो है सिधनास बता दे सिधार्थ के नाम से सिध और शेहनास के नाम से नाज मिला कर फैंस ने बना दिया है सिधनास फैंस तो इन दोनों को एक साथ घर से बाहर शादी करते हुए देखना चाहते हैं जी हाँ फैंस की ख्वाहिश है कि ये दोनों घर से बाहर शादी करें लेकिन नहीं सब चीजों के बीच फैंस इस बात का जवाब भी नहीं ढूंड पाते हैं कि क्या सच में इन दोनों की दोस्ती अब बस दोस्ती नहीं बलकि प्यार बन गया है इस बात का जवाब फैंस को नहीं मिल पा रहा है क्योंकि अभी तक इन दोनों ने एक दूसरे के लिए अपनी फीलिंग्स डारेक्ली शेयर नहीं की हैं बस शेहनास ने ये कहा है और हमेशा से कह रही है कि मुझे यहां बस सधार्थ से मतलब है और सधार्थ ने ये कहा है कि शेहनास के लिए मेरे दिल में अलग फीलिंग्स है लेकिन फिर वहीं ये दोनों एक दूसरे को दोस्त बोलते हैं फैंस इस बात से बहुत कंफ्यूज हैं। हम आपको बताते हैं शेहनास की एक बात जिसको सुनकर आपको भी लगेगा कि शेहनास को सधार्त से प्यार हो गया है। मेरी तारीफ की लेकिन तब तो मेरी तवित खराब थी उसने कुछ बोला मेरे लिए। इस तरह के सवाल शेहनास पारस से पूछती हुई नजर आई थी। तो शेहनास अगर सधार्त से अपनी तारीफ की उम्मीद रख रही है तो समझ जाईए कि शेहनास की तरफ से तो सधार को शेहनास प्यार करने लगी है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस तरह की बिग बॉस से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चानल अरपन न्यूस को गने सब्सक्राइब और येस डॉन्ट फॉर्गेट टू प्रेस बल आइकन ताकि हमारे चानल पर आई कोई भी इंफर्मेशन आप बिल्कुल भे मिसना गर पाएं।